वर्ष 1921 की बात है 16 साल का एक लड़का जज के सामने खड़ा था। उसका दोष था अंग्रेज सरकार के खिलाफ। जज ने नाम पूछा तो बताया आज़ाद, पिता का नाम स्वतंत्रता और घर का पता जेल। 16 साल के लड़के की यह बेबाकी जज को रास नहीं आए और उसे जेल की सजा सुनाई गई। यह लड़का बाद में Chandra Shekhar Aazad के नाम से प्रसिद्ध हुआ। आज़ादी के मतवाले आज़ाद का जन्म Bhavra गांव अलीराजपुर जिला में 23 जुलाई सन 1906 को हुआ था। पिता का नाम Sitaram Tiwari और माता का नाम Jagrani Devi था। आदिवासियों के बीच आज़ाद ने निशानेबाजी बचपन में ही सीख ली थी।
पंडित Ram Prasad Bismil, शचीन्द्रनाथ सान्याल, योगेश चंद्र चटर्जी ने 1924 में उत्तर भारत के क्रांतिकारियों को लेकर एक दल हिंदुस्तानी प्रजातांत्रिक संघ H शून्य आर शून्य ए शून्य का गठन किया। Chandra Shekhar Aazad भी इस दल में शामिल हो गए। इस संगठन ने जब गांव के अमीर घरों में डकैतियां डाली ताकि दल के लिए धन जुटाने की व्यवस्था हो सके। एक गांव में Ram Prasad Bismil के नेतृत्व में डाली गई डकैती में जब एक औरत ने आज़ाद का पिस्तौल छीन लिया तो अपने बलशाली शरीर के बावजूद आज़ाद ने अपने उसूलों के कारण उस पर हाथ नहीं उठाया।
Chandra Shekhar Aazad, पंडित Ram Prasad Bismil, Ashfaqulla Khan एवं ठाकुर Roshan Singh और उनके अन्य साथियों ने सरकारी खजाने को लूटने की योजना बनाई ताकि क्रांतिकारी गतिविधियों के लिए धन हासिल हो सके। इस योजना का उद्देश्य केवल धन लूटना था, न कि किसी को नुकसान पहुंचाना। 9 अगस्त 1925 को काकोरी नामक स्थान पर ट्रेन रोककर सरकारी खजाने को लूटा गया। इस मौके पर गलती से एक गोली चल गई और एक सिपाही मारा गया। इस घटना के बाद क्रांतिकारियों की धरपकड़ की गई। आज़ाद तो बच निकले पर उनके कई साथी पकड़े गए और उन्हें फांसी की सजा सुनाई गई। साइमन कमीशन का विरोध करते समय हुए लाठीचार्ज में लाला लाजपत राय शहीद हो गए। क्रांतिकारियों ने उनकी मौत का बदला लेने की ठानी। 17 दिसंबर 1928 को Chandra Shekhar Aazad, Bhagat Singh और Rajguru ने संध्या के समय लाहौर में पुलिस अधीक्षक के दफ्तर को जा घेरा। ज्यों ही जे पी सांडर्स अपने अंगरक्षक के साथ मोटरसाइकिल पर बैठकर निकला, पहली गोली Rajguru ने दाग दी, जो सार्डन्स के मस्तक पर लगी और वह मोटरसाइकिल से नीचे गिर पड़ा। Bhagat Singh ने आगे बढ़कर चार छह गोलियां और दागकर उसे बिल्कुल ठंडा कर दिया। जब सांडर्स के अंगरक्षक ने पीछा किया तो Chandra Shekhar Aazad ने अपनी गोली से उसे भी समाप्त कर दिया। Chandra Shekhar Aazad के ही सफल नेतृत्व में Bhagat Singh और बटुकेश्वर दत्त ने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को दिल्ली की केंद्रीय असेंबली में बम विस्फोट किया। यह विस्फोट किसी को भी नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से नहीं किया गया था। विस्फोट अंग्रेज सरकार द्वारा बनाए गए काले कानूनों के विरोध में किया गया था। इस कांड के फलस्वरूप भी क्रांतिकारी बहुत जनप्रिय हो गए। केंद्रीय असेंबली में बम विस्फोट करने के पश्चात Bhagat Singh और बटुकेश्वर दत्त ने स्वयं को गिरफ्तार करा लिया। मुकदमा चला। Bhagat Singh, Rajguru और Sukhdev को फांसी की सजा सुनाई। अंग्रेज सरकार आज़ाद को गिरफ्तार करने के लिए हर जगह दबिश कर रही थी।
27 फरवरी 1931 को आज़ाद प्रयाग के अल्फ्रेड पार्क में छिपे थे। मीटिंग के लिए वो अपने बाकी दोस्तों का इंतजार कर रहे थे। किसी गद्दार ने आज़ाद के पार्क में छिपे होने की बात अंग्रेजों को बता दी। इतना काफी था उनके लिए। पूरी फौज लेकर पहुंच गए और बाहर से पार्क को घेर लिया और दनादन फायरिंग शुरू कर दी। आज़ाद के पास एक ही पिस्तौल थी और गिनी हुई गोलियां। वो लड़ते रहे। अंत में उनके पिस्तौल में सिर्फ एक गोली बची, जिसे उन्होंने अपने आप को मार ली और जिंदा न पकड़े जाने की कसम को पूरा किया।
ऐसे ही अनेकों क्रांतिकारियों के बलिदानों के सदका भारत को आज़ादी मिली। इन देशभक्तों की शहादत को शत शत नमन।